हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-10 का Unit-4 पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे कि इस पूरे यूनिट के अंदर में कितने लेसन्स हैं, उन लेसन्स के बेसिस पे किस तरह के टॉपिक्स बन सकते हैं, उन टॉपिक के बेसिस पे क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं। और इस वीडियो का बेनिफिट ये होगा कि आप कम समय में अपना syllabus पूरा कर सकते हो। कैसे? तो हम गिने चुने चीज़ों को ही पढ़ेंगे, सेलेक्टिव चीज़ों को ही पढ़ेंगे, सेलेक्टिव स्टडी करेंगे, जो जरूरी है सिर्फ उसी को पढ़ेंगे और अच्छे नंबर ला सकते हैं। टाइम कम है, एग्जाम का डेट अनाउंस हो चुका है, उतना टाइम नहीं कि हम पूरा syllabus को डिटेल में कवर करें, तो हम सिर्फ सेलेक्टिव स्टडी करके ही अच्छे नंबर ला सकते हैं। यहाँ पे ऑप्शन ये है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं Unit-4 के बारे में बात करूँ कि Unit-4 है क्या, तो यहाँ पे हम बात करेंगे मध्यकालीन भारत में नगरीकरण व्यवस्था के बारे में। मिडाइवल इंडिया में किस तरह से नगरीकरण व्यवस्था का विकास हुआ, किस प्रकार की नगरीकरण व्यवस्था थी, उसकी विशेषता क्या था, उसके बारे में यहाँ पे सारे क्वेश्चंस बनेंगे। मिडाइवल टाइम पीरियड को हम यहाँ पे कवर करने वाले हैं। तो यहाँ पे सबसे पहला जो चैप्टर आता है चैप्टर नंबर 15, जिसके अंदर हम बात करेंगे उत्तर गुप्त काल के नगरीकरण व्यवस्था की। उत्तर गुप्त काल के अगर नगरीकरण की व्यवस्था के बारे में बात करें तो यहाँ पे जो क्वेश्चन आता है तो सिंपल सा क्वेश्चन रहता है कि उत्तर गुप्त काल की नगरीकरण व्यवस्था क्या था। ठीक है, उत्तर काल, उत्तर गुप्त काल की नगरीकरण व्यवस्था की विशेषता बताइए, ये क्वेश्चन बनकर आता है। तो उत्तर गुप्त काल की नगरीकरण व्यवस्था को बताओगे तो पूरा जो चेल, चोल, पांड्यन, ठीक है, ये वंश है, इनके बारे में तो हम बात करते ही करते हैं, पर वो दक्षिण भारत के अंदर में आ जाता है। पर यहाँ पे हम बात करेंगे प्रतिहार वंश किस प्रकार का था। ठीक है, प्रतिहार वंश के साथ साथ में हम बात करेंगे कि जो चो-, यहाँ पे चोल वंश रहा, पाल वंश रहा, प्रतिहार वंश रहा, राष्ट्रकूट वंश रहा, उनका किस प्रकार से यहाँ पे उदय हुआ, किस प्रकार से उनका स्वरूप था। ठीक है, राष्ट्रकूट का, पाल का, चोल का, ठीक है, प्रतिहार का, तो इन सब के बारे में यहाँ पे बताओगे किस तरह से गंगा घाटी के मैदानों के अंदर में नगरों का उदय हुआ। ठीक है, जो गंगा यमुना तो घाटी है पूरा, उसके अंदर में किस प्रकार से नगरों का उदय हुआ, बनारस वनारस जितने भी है ना, इन सारे के अंदर में आ जाता है। पर नॉर्मली ये तो आगे भी हम डिस्कस करेंगे इसके बारे में डिटेल में, पर यहाँ पे आप इन वंशों के आधार पर जो इनका साम्राज्य रहा उनके आधार पर यहाँ पे इनकी विशेषताएं बताओगे। ठीक है, अगले चैप्टर की बात करूँ तो चैप्टर नंबर 16, जहाँ पे हम बात करते हैं पुरालेखों और ग्रंथों में प्रारंभिक मध्यकालीन नगरीकरण। अब देखो यहाँ पे तो हमने बता दिया वंशों के आधार पर, ठीक है, जो हमें साक्ष्य मिले कि यहाँ पर ये इमारत बनी हुई थी, इस राजा ने बनवाया, उसके आधार पर हमने ये बताया कि ये उत्तर गुप्त काल का नगरीकरण व्यवस्था इस प्रकार का है। पर कुछ लिखत में भी मिला होगा, रिटर्न में भी मिला होगा, कुछ सबूत मिले होंगे। तो पौराणिक लेख जो है, पूरा लेख जो है, पुराना लेख या फिर ग्रंथ जो भी है, उनके आधार पर किस तरह से नगरीकरण व्यवस्था थी मध्यकालीन भारत के अंदर में, उसके बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ पर नॉर्मली देखोगे कि मध्यकालीन भारत के अंदर में जो नगरीकरण व्यवस्था मिलती है, प्रारंभिक नगरीकरण व्यवस्था, उसका टाइम पीरियड है 600 से लेकर 1300 ईसा का पूरा टाइम पीरियड देखने के लिए मिलता है। और क्षेत्रीय राज्य के तौर पे इनका देखा जाता है कि अलग-अलग क्षेत्रीय राज्यों में डिवाइड था। हिंद महासागर में व्यापार इसका स्थापित था। क्षेत्रीय राज्य और हिंद महासागर में व्यापार का मतलब केंद्र के तौर पे देखा गया, व्यापार किया जाता था। और इसका विस्तार का जो सबसे बड़ा योगदान माना जाता है व्यापार का माना जाता है। साथ साथ में यहाँ पे देखोगे भूमि अनुदान व्यवस्था के कारण से आरंभिक मध्यकालीन भारत के जो नगरीकरण व्यवस्था के अंदर में सामंतवाद का उदय होते हुए दिखता है। बंदरगाह, मंदिर और नगरीकरण व्यवस्था का स्वरूप यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। बंदरगाहों के ऊपर में फोकस किया गया व्यापार के लिए, मंदिरों के ऊपर फोकस किया गया धार्मिक नज़रिए से, और उसके बेसिस पे नगरीकरण का यहाँ पे उदय हमें देखने के लिए मिलता है। ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पे सिंपल सा क्वेश्चन रहेगा कि प्रारंभिक मध्यकालीन नगरीकरण व्यवस्था किस प्रकार का है। तो यहाँ पे आप 600 ईसा पूर्व से लेकर, ठीक है, 600 से लेकर 1300 तक का जो पूरा टाइम पीरियड है ना उसको आप यहाँ पे डिफाइन करके लिख सकते हो। चैप्टर नंबर 17 की बात करें तो यहाँ पे आता है सल्तनत और इसके नगर। अब सबको सल्तनत काल है क्या? देखो मुगल काल अलग है, सल्तनत काल अलग है। सल्तनत काल के अंदर में जब मोहम्मद गौरी और बाकी सब गजनी वजनी आए तो उन सब का पूरे टाइम पीरियड को हम सल्तनत काल कहते हैं। ठीक है, जब गुलाम वंश का राज चल रहा था, कुतुबुद्दीन ऐबक था, ये सब बाकी जब जो भी थे ना, ये सारे गजनी हो गई, मोहम्मद गोरी हो गया, ये सारे टाइम पीरियड को हम सल्तनत काल के तौर पे हम देखते हैं। तो सल्तनत काल के अंदर में आता है सबसे पहले कि सल्तनत काल में नगरों का उदय किस प्रकार से हुआ, किस प्रकार से उदय किया गया उसको, ठीक है। और दिल्ली सल्तनत के जो मतलब किस तरह से दिल्ली सल्तनत के अधीन जब मतलब दिल्ली सल्तनत उनके सल्तनत काल के अंदर में आया, ठीक है, तो उसका उत्थान किस तरह से किया गया, किस तरह से उसका नगरीकरण किया गया, किस तरह से उसका स्वरूप को स्थापित किया गया, उसके बारे में यहाँ पे क्वेश्चन बन जाता है। तो आप यहाँ पे डिफाइन कर सकते हो कि सल्तनत काल के अंदर में नगरों का उदय किस प्रकार से हुआ, किस प्रकार से नगर बनाए गए, ठीक है, कि राजधानी को किस प्रकार से स्थापित किया गया, दिल्ली का सल्तनत का नगरीकरण किस तरह से किया गया, तो वो यहाँ पे इसमें क्वेश्चन ये रहते हैं। अगले चैप्टर की ओर बात करूँ तो चैप्टर नंबर 18, जिसके अंदर हम बात करते हैं क्षेत्रीय नगर, रीजनल सिटीज़ कौन कौन सी हैं, क्या रीजनल सिटीज़ रहे। तो रीजनल सिटीज़ के अंदर में बात करोगे तो यहाँ पे चौदहवीं पंद्रहवीं शताब्दी की बात की जाती है, ठीक है, कि चौदहवीं पंद्रहवीं शताब्दी के अंदर में किस प्रकार का स्वरूप रहा नगरों का, उनका विकास किस प्रकार से हुआ, उनकी प्रमुख व्यवस्था किस प्रकार की थी, नगरों का जो नगरीकरण व्यवस्था थी वो किस प्रकार की थी, वो उसके बेस पे क्वेश्चन रहता है। तो कई बार क्या होगा, आपको ये पूछा जाएगा डायरेक्टली कि चौदहवीं पंद्रहवीं शताब्दी के अंदर में क्षेत्रीय नगरों का विकास का किस प्रकार से हुआ, प्रादुर्भाव किस प्रकार से हुआ, विशेषता क्या थी, प्रमुख नगर कौन कौन से थे, ये बनकर आ जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन ये आ जाएगा। कई बार ये पूछ लिया जाता है डायरेक्टली नगर को डिफाइन कर दिया जाता है कि जौनपुर को बताइए, ठीक है, जौनपुर नगर व्यवस्था को बताइए, या फिर मांडू या फिर अहमदाबाद हो गया, गोंड हो गया, इनकी व्यवस्था को बताइए। तो अगर आप जौनपुर को देखोगे तो तेरह सौ उनसठ में फिरोज शाह तुगलक ने मतलब इसका निर्माण किया, उसको पूरा विस्थापित किया, ठीक है। निर्माण मतलब ये नहीं कि बनाया गया, ठीक है, जौनपुर को वहाँ पे उसको विस्थापित किया गया, वहाँ पे उसको बसाया गया, बसावट की गई, उसको अच्छे तरीके से उसको ट्रीट किया गया, ठीक है। अहमदाबाद हो गया जैसे सूबेदार जाफर खान ने बनाया। तो उस तरह से आप धीरे धीरे यहाँ पे आप डिफाइन कर सकते हो कि किस तरह से रीजनल क्षेत्र थे, जौनपुर हो गया, गोंडा हो गया, कालपी हो गया, मांडू हो गया, अहमदाबाद हो गया, तो इनके बारे में आप बता सकते हो। और ये जो जितने भी रीजनल क्षेत्र है ना, इसका उदय कब होता है, जब दिल्ली का पतन हो जाता है, सल्तनत काल का एंड हुआ, वहाँ पे दिल्ली का पतन होता है, और दिल्ली के पतन के बाद रीजनल क्षेत्रों का उदय होता है, और अलग अलग जो भी अधीन थे राजाओं के ना, वो धीरे धीरे अपने आप को स्वतंत्र करने लगे, जिसके बेसिस पे रीजनल क्षेत्रों का उदय देखा जाता है, जो अपने आप को दिल्ली से बढ़कर मानने लगे थे। ठीक है, समझ में आता है। अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर 19, जहाँ पे हम बात करते हैं प्रायद्वीपीय भारत में आ, मंदिर नगर। चलिए यहाँ पे एक क्वेश्चन आप सभी स्टूडेंट के लिए छोड़ता हूँ मैं कि प्रायद्वीपीय भारत क्या होता है, प्रायद्वीपीय हम कहते किसे हैं, प्रायद्वीपीय का मतलब क्या है, वो आप मुझे कमेंट करके बताइए। देखते हैं कितने स्टूडेंट्स को पता है। ठीक है, बहुत बार मैंने वीडियोज़ के अंदर में प्रायद्वीपीय भारत के बारे में बताया है। तो यहाँ पे हम प्रायद्वीपीय भारत के अंदर में मंदिर नगरों की बात करें तो यहाँ पे सिंपल सा क्वेश्चन बनकर आता है, मंदिर नगरों की विशेषता क्या थी। ठीक है, देखो मंदिर बना हुआ तो यहाँ पे ना एक तरह से धार्मिक अट्रैक्शन रहता था। ठीक है, गाँव का एक स्वरूप आज भी क्या है, गाँव के अंदर में जो मंदिर बड़े बड़े बनाए जाते हैं, मंदिर के अंदर में रहने की जगह बनाई जाती है, तो कोई भी गाँव का कार्य मतलब काम चल रहा है, काम चलने का मतलब क्या, किसी का शादी है, विवाह है, कोई पार्टी फंक्शन है, तो उस मंदिर में ही किया जाता है। ठीक है, सामूहिक तौर पर, तो उसका सामूहिक तौर पर विकास करना, ये सारी चीज़ें रहती है। पर इसके अंदर में कोई खास क्वेश्चन बनता नहीं है, सिंपल सा एक ही क्वेश्चन रहता है कि मंदिर नगरों की विशेषता क्या बताइए, और आने का कोई चांसेस मुझे दिखता नहीं है। ठीक है, अगला जो यहाँ पे एक चैप्टर रहता है हमारा कि दक्षिण भारत में आयाम, ठीक है, और गौरवशाली विजयनगर। यहाँ पे सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर ये है आपका विजयनगर का। ठीक है, तो यहाँ पे नॉर्मल क्वेश्चन बन जाएगा, विजयनगर की नगरवाद व्यवस्था को बताइए, नगरीकरण की प्रक्रिया क्या थी विजयनगर की, उसके बेसिस पे यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आता है। तो आप यहाँ पे विजयनगर को डिफाइन कर सकते हो। विजयनगर का क्वेश्चन सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे रहता है। इस वाले चैप्टर को आप जरूर पढ़ें और विजयनगर वाले क्वेश्चन को अच्छे से करें। अगले चैप्टर के ऊपर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर 21, जहाँ पे हम बात करते हैं दिल्ली नदी। ठीक है, दिल्ली नदी तटीय मैदान का सल्तनत राजधानी, ठीक है, राजधानी नगर किस प्रकार से रहा उसके बारे में हम बात करें तो किस तरह से दिल्ली को एक तरह से राजधानी में स्थापित किया गया, राजधानी कैसे बनाया गया दिल्ली को, ठीक है, किस तरह से राजधानी नगर के तौर पर दिल्ली को स्टेबल किया गया उसके बारे में यहाँ पे हम बात करेंगे। तो नॉर्मली देखोगे 1206 के अंदर में कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा दिल्ली सल्तनत की स्थापना की गई थी। ठीक है, तो किस तरह से वो राजधानी में धीरे धीरे तब्दील हुआ, अलग अलग शासक आए, किस तरह से उनका रोल रहा, तो उसके बेसिस पे एक क्वेश्चन बनता है। कुछ खास नहीं है बट फिर भी स्टडी करके जाइएगा, कई बार क्वेश्चन फंस जाता है तो फिर प्रॉब्लम होती है। नॉर्मली इस पूरे यूनिट के अंदर में हम बात करें तो यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहेंगे आपका सल्तनत नगर व्यवस्था का, ठीक है, उत्तर जो गुप्त काल के अंदर में किस प्रकार से नगर के अंदर रहे वो रहेगा, और साथ में यहाँ पे विजयनगर वाला जो क्वेश्चन है वो इंपॉर्टेंट यहाँ पे देखने के लिए हमें मिलेगा। एंड दिल्ली वाला क्वेश्चन तो इंपॉर्टेंट है ही है, बट सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे विजयनगर वाला क्वेश्चन दक्षिण भारत के आयाम के अंदर में गौरवशाली विजयनगर, ठीक है, ये रहेगा। तो दोस्तों एक सजेशन रहेगा आप सभी स्टूडेंट्स के लिए वीडियो यहाँ पे एंड होते हुए, अगर आप MA History के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, चाहे आपके पास पार्ट वन में हो पार्ट टू में हो, कोई सा भी सब्जेक्ट है MA History का, ठीक है, और आप अच्छे नंबर लाना चाहते हो MA History के अंदर में, तो आप सभी स्टूडेंट्स के लिए एक सजेशन ये है कि आप हमारे The E Nub channel के साथ ज्वाइन कर सकते हो। सब्सक्राइब के बगल में ज्वाइन बटन है, वहाँ पर आप ज्वाइन कीजिए। ऑलमोस्ट हमारे syllabus सारे कवर हो चुके हैं, आपके इस चैनल के ऊपर में आपको MA History के सारी वीडियोस मिल सकती हैं, अच्छे से आप प्रिपेयर कर सकते हो, अच्छे नंबर ला सकते हो। सपोर्ट करने के लिए मैं हमेशा रहूँगा आपके लिए, तो आप उसको ज्वाइन करके भी उसका बेनिफिट उठा सकते हो। और सारी वीडियोज़ जो आप MA History MHI 01 से लेकर जीरो टेन तक की आपको सारी वीडियोज़ यहाँ पे मिल जाएंगी, जिसके अंदर में आपको लास्ट फाइव ईयर की इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो हो गई, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की वीडियो हो गई, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो हो गई, उसके बेसिस पे ही आपके अच्छे नंबर बन जाते हैं दोस्तों। ऑलमोस्ट आपका नाइन्टी परसेंट सिलेबस इन वीडियोज़ के बेसिस पे आप कवर कर सकते हो। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इन वीडियोस को नहीं देखा है, तो जाके देखिए, जिससे आप अच्छे नंबर ला सकें। And friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.